Apni Koshish se। नफ्सियात के माहिरीन ने अंदाज़ा लगाया है कि इंसान पैदाइशी तौर पर जिन सलाहियतों का मालिक है, आम तौर पर वो उनका सिर्फ दस फ़ीसद हिस्सा इस्तेमाल करता है। इस तहकीक का जिक्र करते हुए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर विलियम जेम्स ने कहा, जो कुछ हमें बनना चाहिए वो कुछ हम बनने के लिए तैयार नहीं। हमें दूसरों से शिकायत है कि वो हमें हमारा हिस्सा नहीं देते, मगर सबसे पहले हमें ख़ुद अपने आप से शिकायत होनी चाहिए कि कुदरत ने पैदाइशी तौर पर हमारे लिए दुनिया में जो तरक्कियाँ और कामयाबियाँ मुक़द्दर की थीं, हम उसके मुकाबले में एक बहुत कमतर ज़िंदगी पर काने होकर रह गए हैं। हर इंसान के लिए लाजिम है कि वो दूसरों की तरफ देखने के बजाय ख़ुद अपनी तरफ देखे, क्योंकि इंसान आप ही अपना दोस्त भी है और आप ही अपना दुश्मन भी। आदमी के बाहर ना उसका कोई दोस्त है और ना कोई उसका दुश्मन। आदमी अपनी इम्कानियात को इस्तेमाल करके कामयाबी हासिल करता है और जब वो अपनी इम्कानियात को इस्तेमाल ना करे तो इसी का दूसरा नाम नाकामी है। ताहम ये भी ज़रूरी है कि कोशिशों का इस्तेमाल सही रुख पर हो। गलत रुख पर कोशिश करना अपनी क़ुव्वतों को ज़ाया करने के हम मानी है। कदीम इंसान के नज़दीक दौलतमंद बनने की सूरत सिर्फ एक थी, वो ये कि लोहे को सोना बनाया जाए। वो कीमती चीज़ के नाम से सिर्फ सोने को जानता था। बेशुमार लोग हज़ारों साल तक लोहे को सोना बनाने की कोशिश करते रहे, मगर उनके हिस्से में बिलाखिर इसके सिवा और कुछ ना आया कि अपने वक्त और पैसे को ज़ाया करें और फिर एक दिन हसरत के साथ मर जाएं। मगर खुदा की दुनिया में एक और इससे ज़्यादा बड़ा इम्कान मौजूद था, और वो था लोहे को मशीन में तब्दील करना। मौजूदा ज़माने में मगरबी क़ुव्वतों ने इस राज़ को जाना और अपनी मेहनतें इस रुख पर लगा दी। उन्होंने लोहे को मशीन में तब्दील कर दिया। इसका नतीजा ये हुआ कि वो सोने और चांदी से भी ज़्यादा बड़ी मिकदार में दौलत हासिल करने में कामयाब हो गए।